Hello friends, Apple tree YouTube channel पर आपका स्वागत है। और आज हम देखेंगे बहुत ही आ, सिंपल सी बातें जो यूपीएससी और यूएमपीएससी के लिए खास करके, मीन्स यूपीएससी और एमपीएससी के लिए english grammar का होना क्यों इतना ज़रूरी है। अगर मैं ये कहूँ कि जो भी यूपीएससी और एमपीएससी के कैंडिडेट्स हैं वे अगर बहुत अच्छा खास ध्यान उनके langauge skills की तरफ देते हैं तो बड़ी आसानी से वो ये जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है उसको पास कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा means it can be taken as an over statement, but this is not actually, because हमारी <clears throat> जो कोई भी समझ है, जो कोई भी हमारी पढ़ाई है, जो भी बात हम समझ लेना चाहते हैं उसका डायरेक्ट संबंध आता है langauge स्किल के साथ। अगर आपका लिंग्विस्टिक कॉम्प्रहेंशन सही है तो बड़ी आसानी से आप आ, अपनी जो क्वेश्चन पेपर है उसको समझ सकते हो, और क्वेश्चन पेपर समझने के बाद ही हम आंसर्स के लिए दौड़ सकते हैं। The faster you understand the question, the faster you solve the question answer. No, that question you can easily solve. Means जितनी जल्दी आप क्वेश्चन uh, को समझ लोगे, now understanding the question in a minimum time is very important. अगर क्वेश्चन समझने में देर लग जाती है तो फिर उसके जवाब को देखने में, ढूँढने में, सॉल्व करने में इस क्वेश्चन को ज़्यादा टाइम लग जाता है। और ये सबसे बड़ी परेशानी है इन ऊंचे दर्जे की कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, यूपीएससी और एमपीएससी। इसीलिए मैंने ये कहा है कि language कैन ब्रिंग सक्सेस, कि भाषा जो है वो आपको कामयाबी दिला सकती है। यकीन मानिए कि अंग्रेजी का अध्ययन 20 साल से करते करते शुरू से मेरे दिमाग में एक ख्याल था कि जिसका भाषा में अच्छा, अच्छी समझ होती है वो बहुत जल्दी दूसरे सब्जेक्ट्स का ज्ञान हासिल कर सकता है। The comprehension of other subject knowledge becomes easier if a person is good at language. इसीलिए आज से हमने शुरू किया है एमपीएससी और यूपीएससी का ग्रामर, और इस यूपीएससी और एमपीएससी के ग्रामर के लिए हम रिफर कर रहे हैं बहुत ही जानी मानी सी किताब, that is Pal and Suri. Pal and Suri का जो english grammar की किताब मैं डेलिबरेटली आपको मीन्स रिफर करूंगा कि आप इसको ज़रूर देखिए, समझिए। देखिए, ग्रामर की एक बहुत ही खूबसूरत सी चीज़ होती है जो थर्ड और फोर्थ स्टैंडर्ड के लिए ग्रामर प्रिस्क्राइब किया गया है, the same grammar is prescribe to UPSC and MPSC examinations. तो ऐसा क्यों है, वाई इट इज सो? तो उसके उद्देश्य अलग-अलग है।
कि बहुत बार ऐसा समझा जा रहा है कि लोगों को सही तरीके से ग्रामर की ज्ञान नहीं होती है, विद्यार्थियों को सही तरीके से ग्रामर समझ में नहीं आता है, उसके लॉजिक को वो सही तरीके से बचपन में शायद समझ नहीं पाते हैं। और इंग्लिश, मराठी या हिंदी, जो कोई भी आपकी लैंग्वेज है, कि इंग्लिश, मराठी या हिंदी का ग्रामर हमने या भाषा हमने सब्जेक्ट के तौर पर पास कर चुके हैं, लेकिन भाषा के तौर पर हम बहुत बार उसमें फेल हो जाते हैं। इसीलिए आज से हम शुरू करने जा रहे हैं दिस ग्रामर टॉपिक्स। सो आज हम शुरू करेंगे the very first English grammar topic, जिसका नाम है आर्टिकल्स। अब आर्टिकल्स ये ऐसी बात है जो आपको फोर्थ स्टैंडर्ड में भी है, फिफ्थ स्टैंडर्ड में भी है, सिक्स स्टैंडर्ड में भी और सेवन स्टैंडर्ड में भी है। तो आज हमें आर्टिकल अलग से क्यों देखना पड़ रहा है? मीन्स हमारी post graduate, graduate, post graduate होने के बाद भी फिर से क्या आर्टिकल में देखूं? तो हाँ दोस्तों, जरूर आपको आर्टिकल्स की तरफ ध्यान देना चाहिए, क्योंकि जब आप आर्टिकल्स की तरफ ध्यान देते हो तभी आप जो पढ़ रहे हो, जो भी कॉम्प्रिहेंसिव पैसेजेस है या दूसरे सब्जेक्ट का ज्ञान आप ले रहे हो, तो उसकी आपकी समझ बनती है। So your understanding becomes better only when you have a greater competency over language, that is English. इसके लिए हमें इन छोटी-छोटी बातों को, अ, इस्तेमाल करना पड़ता है। अब आर्टिकल्स क्यों? क्योंकि आपको तो पता होगा कि अंग्रेजी भाषा में सिर्फ आठ ही शब्द है और दो अलग से बातें हम उसको ऐड कर देते हैं, that is articles and, uh, what say, uh, modal auxiliaries, noun, pronoun, adjective, verb, adverb, prepositions, conjunction and interjection. These are the 8 parts of speech. और इन 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच के अलावा जो दो बातों का हम, अ, खास करके ध्यान रखते हैं, वो दो बातें होती हैं हमारे आर्टिकल्स एंड मॉडल ऑक्सिलरीज। अगर ये 10 बातें हम ठीक से समझ लेते हैं तो हमारा reading, writing, listening and speaking, ये जो 4 स्किल्स माने जाते हैं लैंग्वेज के, वो हम बेहतर तरीके से इन पर महारत हासिल कर सकते हैं। और इसीलिए आज हम बहुत ही छोटे से हिस्से से शुरू कर रहे हैं, दैट इज आर्टिकल्स। और इस आर्टिकल्स को हमने लिया है फ्रॉम pal & Suri। मैं जो भी एग्जाम्पल्स भी मैं ले रहा हूँ, डेलिबरेटली मैं एग्जाम्पल्स इस किताब से ले रहा हूँ। इस किताब से एग्जाम्पल्स लेने की एक बहुत ही अहम वजह है। आप भी अगर सेम बुक रिफर करोगे आफ्टर, uh, listening these lectures और lecture series on, uh, English grammar and comprehension of, uh, passages and all, तो आपको आसानी हो जाएगी चीज़ों को समझने में, बातों को समझने में, और एक आप अच्छा आउट ऑफ मार्क्स इसमें पा सकते हो। So a and an, you know, and definite article is the, means article में सिर्फ दो हिस्से होते हैं, one is the indefinite article and other is the definite article. मैं आपको बता दूं दोस्तों, लैंग्वेज की एक बहुत ही खूबसूरत चीज़ है, इसमें जो भी नाम इस्तेमाल किए जाते हैं ग्रामर के टॉपिक्स के भी इवन जो भी नाम इस्तेमाल किए जाते हैं, जो भी यूज किए जाते हैं, इन नामों में ही इसका अर्थ छुपा हुआ होता है। इस अर्थ को अगर आप समझते हो, मीनिंग को अगर आप समझते हो बखूबी, तो आपकी समझ में धीरे-धीरे सारी बातें, अ, साफ होते जाती है। You become clever in language. और language में जो क्लेवर होता है वही हम फिर क्वेश्चन पेपर्स में पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर्स में पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स और जर्नल्स में पढ़ते हैं, और कहा नहीं, everywhere you find that language is chasing you. Instead now I will suggest you, you should chase language. भाषा आपका पीछा कर रही है तो वो भूत बन जाएगी, लेकिन अगर आप भाषा का पीछा करना शुरू कर दोगे तो आपकी पकड़ में वो एक ना एक दिन जरूर आ जाएगी, जिससे आपकी पढ़ाई आसान हो सकती है। और इसीलिए हमने देखा है कि indefinite, indefinite which is not definite, not we can not say yes this और दैट, इनडेफिनेट दैट इज ए और एन। इसको ऐसे और क्यों कहा? अभी देखिए मैंने जब कहा ए और एंड, इसको ए एंड एन ऐसा भी कहा जा सकता है, लेकिन फंक्शन के तौर पर दोनों का फंक्शन एक ही होने की वजह से I, I am using it optionally, मैं इसको ऑप्शनली यूज कर रहा हूँ, नो? दोनों के फंक्शन एक होने की वजह से I am just using it optionally. इधर यू कैन यूज ए और यू कैन यूज एंड, इसलिए मेरे लिए ये दो नहीं है, they are not two for me. जबकि बहुत बार इसे ए एंड एन ऐसा कहा जाता है, लेकिन मेरे लिए वो ए और एन ऐसा है। यू नो, आप यहाँ से शुरू करें। मीन्स हमारी language की समझ को हम कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि मैं ऐसा कह सकता हूँ there are only two articles, a और एंड एंड द। देखो मेरा कहने का तरीका देखो, ए और एंड एंड द, तो मैंने एक जगह पर यूज कर लिया और, और दूसरा बार मैंने यूज कर लिया and. You know, so this और and and, they are the conjunctions in the parts of speech. तो हर बात जब मैं बात करूंगा तो एक दूसरे से जुड़ी हुई है, मैं ज्यादा वक्त आपका नहीं लूंगा। And I will directly go to the things of grammar. और इन थिंग्स ऑफ ग्रामर में आपको देखना पड़ेगा there are indefinite articles and there are definite articles. तो indefinite articles are a और and, and definite article is the. You know, यहां तक हम देखते हैं। तो इसके जब हम डिटेल्स में जाएंगे तो we shall see things of the sort. जैसे an article is placed before a noun. देखो क्या है कि इस आर्टिकल को नाउन के पहले प्लेस किया जाता है। अब बात निकली तो मैं आपको सिर्फ बता दूं कि ये डेफिनेशन कैसे लिखी गई है। The definition is written in passive voice.
पैसिव वॉइस में हमारा जो आर्टिकल या ऑब्जेक्ट है, फिर हमने एम इज आर का इज ले लिया है because it is in simple present tense, फिर इसको हमने वी थ्री कर दिया है, राइट। और फिर हमने बिफोर अ नाउन, नाउन के पहले हम आर्टिकल का इस्तेमाल करते हैं। Noun is what? First parts of speech. जब हम पार्ट्स ऑफ स्पीच सीखने की शुरुआत करते हैं तो इसका पहला हिस्सा आता है noun. Noun is what? Noun is a word to denote the name of a person, place, things and animals. व्यक्ति, प्राणी, वस्तु या जगह, इनके नाम दर्शाने वाले शब्द को नाउन कहा जाता है, नाम कहा जाता है। तो इस नाम के पहले हम जो लगाते हैं that is called the article, you know, उसको आर्टिकल कह रहे हैं। इफ, लेकिन if there is an adjective before a noun, लेकिन उसी नाउन के पहले अगर एडजेक्टिव है, ऑलराइट, अगर उसी नाउन के पहले अगर एडजेक्टिव है तो हमें आर्टिकल एडजेक्टिव के पहले लगाना पड़ेगा। This is a very simple one. हमारा पहला रूल है कि आर्टिकल को नाउन के पहले रखा जाता है, यस, ओके। लेकिन इसमें कंडीशन है, अगर नाउन के पहले एडजेक्टिव है तो अब हमें आर्टिकल को एडजेक्टिव के पहले रखना पड़ेगा। कैसे देखते हैं, इट्स वेरी सिंपल। जैसे अ ट्रेन, हमने क्या कर दिया है यहाँ पर, a train, train is what? Noun. Train ये नाउन क्यों है? क्योंकि train is a name of a thing, एक चीज है, उस चीज को हमने नाम दिया दिया ट्रेन। और इस ट्रेन के पहले हमने क्या कर दिया, कर लिया, a train, no a train, कोई भी एक ट्रेन, हमको नहीं पता which one. Why it is indefinite article? Because we do not know which train we are talking about. किस ट्रेन के बारे में बात हो रही है ये हमको बिल्कुल भी नहीं पता है, इसलिए हमने इसको अ ट्रेन कह दिया है, नो। लेकिन अगर इस ट्रेन, ट्रेन है, ट्रेन इज नाउन, कैसी ट्रेन? तो we have said it is a fast train, no fast train. Train कैसी है? Fast train. तो फास्ट के पहले हमें क्या करना पड़ेगा? आर्टिकल को लगाना पड़ेगा, that is a fast train. यहाँ पर दिख नहीं रहा है but yes we can show a fast train, no. हम इसको थोड़ा सा इधर ले लेता हूं, या it is a fast train. तो क्या कर दिया हमने, जो पहले ये ऊपर लिखा हुआ है, whatever is written here in the definition that an article is placed before a noun, if there is an adjective before a noun then the article must be placed before an adjective. तो ये नाउन के पहले हमने क्या कर दिया, नाउन के पहले हमने इस ए को रख दिया है, करेक्ट।
लेकिन जब इस ट्रेन के पहले फास्ट बोलकर कोई एडजेक्टिव आया है तो हमने इस एडजेक्टिव के पहले ए को लगा दिया है। Now see these are the things of grammar. Grammar की एक खूबसूरती है कि ग्रामर अकेले में कोई चीज़ नहीं हम सीख सकते हैं। अगर हम आर्टिकल सीख रहे हैं तो वहाँ पर जिक्र हो रहा है पार्ट्स ऑफ स्पीच का, नाउन का जिक्र हो रहा है, एडजेक्टिव का जिक्र हो रहा है। इसकी जब हम डेफिनेशन लिख रहे हैं तो जिक्र हो रहा है पैसिव वॉइस का। पैसिव वॉइस का जिक्र हो रहा है तो पैसिव वॉइस कौन से टेंस में है, तो it is in simple present tense. फिर आगे चलकर जिक्र हो रहा है कंडीशनल क्लॉज का, इफ लगाकर जो क्लॉज बन रहा है उससे। इसका मतलब क्या है कि आर्टिकल सीखते सीखते हमें कॉम्बो में बहुत सारी बातें देखनी पड़ेगी। जैसे जैसे हमारी क्लास आगे बढ़ेगी, लेक्चर्स आगे बढ़ेंगे, हमारे वीडियोस आगे बढ़ेंगे, तो आपके लिए बड़ा आसान हो जाएगा समझना कि कैसे एक दूसरे से हर बात जुड़ी है और इस कड़ी को बनाकर मुझे गले में कामयाबी की माला डाल लेनी है। No, you cannot take single things, separate things. If you want to get success, it becomes very important for you to understand things in combination, to understand things as a whole, to understand things, to have a cohesion and coherence between them. So that is very importantly to be understood. So यहाँ पर a train, a fast train, इसी तरीके से an incident and an unusual incident. Again incident is noun, और इसके पहले हमने an क्यों लगा लिया है? बिकॉज हमको बड़ा means it is known to we all कि, uh, A E I O U, ये जो वॉवेल्स है, इन वॉवेल साउंड के पहले अगर वॉवेल से नाउन बनता है and if that noun is a singular noun, तो इस वॉवेल साउंड से पहले हमें क्या लेना पड़ता है? एन ले लेना पड़ता है, नॉट ए। इसीलिए इधर ए और एन, इधर ए और एन, लेकिन इस इंसिडेंट है, लेकिन ये इंसिडेंट कैसा है? Unusual. So this unusual is what? It is an adjective, और इस एडजेक्टिव के पहले फिर हमने क्या ले लिया है? एन ले लिया है। So an incident and an unusual incident as such. ऐसे इस बात को हमें समझना चाहिए। और इसी तरीके से हम देखते हैं कि singular count noun take the indefinite articles a and an और an with them. So what, यहाँ पर हमें क्या देखना है कि सिंगुलर काउंट नाउन देखना है। No, this is very importantly to be seen here that singular count, you know, this count noun take the indefinite article a or an. For example, ball is a noun. So what kind of noun it is? It is a singular noun. No, ball, not balls. And also ball is a countable, means one ball, two ball, three ball, four ball. हम इस तरीके से बात कर सकते हैं. So they are called the, uh, count nouns as such. ये बहुत छोटी-छोटी बातें हैं. जैसे ही हम इन छोटी बातों को लेकर आगे बढ़ते हैं तो एक पूरा ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर हमारी समझ में आता है. ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर समझ में आने के बाद ही हमारी समझ में language अच्छी तरीके से आ सकती है और कॉम्प्रिहेंशन ऑफ language और whatever is given in the language, ये अगर हमारा उद्दिष्ट है, ऑब्जेक्टिव है, तो हम इस ऑब्जेक्टिव को, इस गोल को हासिल कर सकते हैं. सो अ बॉल और अ डॉग और an elephant. Now again elephant is a noun, okay, this is a noun and this is the count noun, countable noun. Again this is a singular noun, one elephant. A elephant, an elephant means one elephant. You know, two elephants, three elephants, we can count them. See why I repeat this one elephant, two elephant, one ball, two ball, three balls, four balls. So there is a reason जो हमको आगे की स्लाइड में देखना है. So singular count nouns take the indefinite articles a or an with them. Let us move a little, थोड़ा आगे बढ़ते हैं and we shall see what is the next. So next क्या है? Uncount noun do not take any article with them. हमें यहाँ पर आना था. जो noun uncount है, चाहे वो singular हो कि plural हो, उनके साथ आर्टिकल नहीं लिए जाते. पर्टिकुलरली ए और एन तो बिल्कुल भी नहीं लिए जाते. क्यों? जैसे देखते हैं हम यहाँ पर, let us see here, a milk, a beauty, we do not say, हम ऐसा नहीं कहते, we do not say a milk, a beauty, no, और अ विस्डम, ऐसा नहीं कहते हम. क्यों नहीं कहते? क्योंकि एक ब्यूटी, दो ब्यूटी, तीन ब्यूटी, ऐसी बात नहीं होती. ये बहुत ही छोटी सी बातें हैं. फोर्थ स्टैंडर्ड के बच्चे भी इस वीडियो को देखें और जो यूपीएससी, एमपीएससी के एग्जाम्स, बैंकिंग के एग्जाम्स दे रहे हैं, वो स्टूडेंट्स भी इन वीडियोस को देखकर समझे. अब आपका जो टारगेट है, You know, आपका जो मोटिव है, आपका जो ऑब्जेक्टिव है, उस ऑब्जेक्टिव को आप हासिल कर सकते हो इस वीडियो के जरिए। इधर you are in fourth standard studying English, English grammar, और you are preparing for this, this competitive exams as such. So यहाँ पर ये दोनों बातें हमें देखनी है। वी कैनॉट से, uh, एक दूध, दो दूध, तीन दूध, no, a milk, we do not say, we can not say like this. थोड़ा आगे बढ़ते हैं एंड वी से दैट, uh, हम ऐसा क्यों नहीं कह सकते? There is a reason, because milk, beauty, wisdom cannot be counted in numbers. Countable means what? We generally take the numbers so far counting is concerned. So when we think in terms of counting or we call some nouns the countable nouns, we count them in numbers. And so these things cannot be measured in numbers. Particular numbers, no, 1, 2, 3, 4, 5, 6. उन numbers को क्या कहते हैं? जैसे जैसे हम English के grammar के videos आगे जाएंगे तो you will be coming to know that yes, ये ऑर्डिनल नंबर है या कार्डिनल नंबर है, इसके बारे में हम चर्चा जरूर करेंगे। Let us move a little next. A is used with singular count nouns beginning with a consonant sound. Now this is very important for the students of higher education preparing for some examinations. A use किया जाता है with singular count noun. ये हमने देखा है कि singular count noun क्या करता है, that takes a or an. You know, in the previous slide we had seen this कि singular count noun के साथ a या an को लिया जाता है। अब हम देख रहे हैं सिर्फ a कैसे लिया जाता है। No, so a, this article is used with singular count noun, जो ऐसे नाउन हैं जिनका, जिनकी शुरुआत है beginning with a consonant sound. Consonant. Now here मैंने पहले ही कहा था कि हम कोई एक बात नहीं सीखते हैं, हम at the same time we learn so many things in combination. They are called the things of grammar. No, grammar things होती है। तो यहाँ पर कॉन्सोनेंट साउंड से जिनकी बिगिनिंग होती है उनके लिए हम ए यूज करते हैं, जैसे a girl. Now girl is a singular count noun, right? Girl is a singular count noun. और इस गर्ल ये नाउन की शुरुआत किससे हुई है? It has begun with consonant sound. G, G is a consonant. You know, G is a consonant sound. इसी तरीके से map, M is a consonant sound. University, a university. अब आप ये सोचेंगे कि यूनिवर्सिटी है तो यू है सर. नो, यूनिवर्सिटी का यू है, यू इज अ वॉवेल. वो वॉवेल है लेकिन वो वॉवेल साउंड नहीं है। When we speak, when we utter U, so U is what? U is uttered like this, Y double O.
यूनिवर्सिटी, नो, इसी तरीके से यूनियन, इसी तरीके से हम देखते हैं। Let us move for some other things. A one sided affair, one, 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 no, no, this is with this one, या फिर a one rupee note. So even though these are the articles, U, U, O, O are the articles, but these articles are uttered like the consonants, and so we use a and not an. ये कॉमन थिंग हमको पता है कि A E I O U इन वॉवेल्स के पहले अगर वो सिंगुलर काउंटेबल नाउन है तो इसके पहले हम क्या लेते हैं, वी यूज एन। लेकिन यहाँ पर यू और ओ ये वॉवेल्स होने के बाद भी हमने इनके पहले ए यूज किया है, नॉट एन। एन क्यों नहीं यूज किया है? Because the they are the consonant sounds. उनका जो साउंड है, उच्चारण है, ये उच्चारण क्या हो रहा है उनका, कॉन्सोनेंट के तहत हो रहा है। सो लेट अस द वर्ड्स, ये सारे जो वर्ड्स है यूनिवर्सिटी और जो मैंने आपको बताया है union, one sided affair, one rupee note and all are taken like this. और ये वेल नोन वर्ड्स हैं, these are the well known words where we find, uh, vowels. लेकिन वॉवेल्स होने के बावजूद भी इनको हम ए के तौर पर यूज करते हैं। No, we use a for them when they are singular countable nouns. You know, a European, a uniform, a utensil, a unit, a eucalyptus and so on. इस तरीके से हम इनका जिक्र करते हैं। So these are the very specific words. These words are used और a is used before them when they are the singular count noun as such. और ये सारी बातें देखते देखते हमारी समझ में आता है कि when to use a and when to use an. Next video, video में हम देखेंगे कि what are the usages of the, the definite article. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना इसलिए ना भूलें ताकि आपकी पढ़ाई का समय होने से पहले आपको इन एमपीएससी, यूपीएससी और सारे जो जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं इनकी एग्जाम्स की तैयारी करने का जो वीडियो है, जो आपका ग्रामर है, जो आपका बहुत ही की रोल प्ले करने वाला एलिमेंट है, वह आपके हाथ आपके, आ, मोबाइल पर जल्द से जल्द आ जाएगा और बड़ी आसानी से आप इन बातों को सीख सकते हो। Once again dear friends, let me complete this कि अगर आप कोई भी पढ़ाई सही तरीके से करना चाहते हो तो बहुत ज़रूरी है कि आपको और आपके बच्चों को You know, whether you are a if you are a parent, then you must pay attention to this aspect of study, that if your child is good at language, your child can be good at so many subjects. और जो एमपीएससी यूपीएससी करने वाले बच्चे हैं वो इस बात को समझे कि language itself is a matter of a logic. Language अपने आप में एक लॉजिक का रूप धारण कर कर आता है, वो उसी के साथ चलता है। अगर इस language के लॉजिक को समझते हैं, लिंग्विस्टिक कंपिटेंस की तरफ ध्यान देते हैं, language का कॉम्प्रिहेंशन अच्छे से कर पाते हैं, जो बातें हम पढ़ रहे हैं उसको जल्दी जल्दी समझ पाते हैं, तो आपकी जो एग्ज़ाम है वो आपके लिए बहुत ही मज़ेदार चीज़ हो सकती है और आप इसको ज़रूर क्रैक कर सकते हो और इसमें कामयाब हो सकते हो। So once again wish you all the best. अच्छा करें, बेहतर करें और जोर लगा कर करें। Thank you very much.